जब एक भक्त के सामने उसके आराध्य आकर खड़े हो जाएं तो उसका हक्का बक्का रह जाना तै होता है ऐसा ही कुछ चतीस गड़ के रहने वाले सुनील कुमार के साथ हुआ दरसल चतीस गड़ के रायपूर के रहने वाले सुनील कुमार बागिश्वर धाम पीठा धीश्वर पंडित धीरेंद कृष्ण शास्त्री के अनन्य भक्त हैं बे बागिश्वर धाम बाला जी के दर्शन करने और अपने गुरू बागिश्वर धाम पीठा धीश्वर से मिलने के लिए पदियात्रा करते हुए बागिश्वर धाम जा रहे थे उन्होंने बागिश्वर धाम गढ़ा तिराहे से अपनी पीठ पर बैग लाद कर पदियात्रा प्रारम भी की थी कि कुछी देर में उनके सामने बागिश्वर धाम के पीठा धीश्वर मौजूद खड़े नजर आए खल्डू कैसे हो? आप लो जाए इस अजबाने हो जो जब लो जाए इतले हो आए दरसल बागिश्वर धाम के पीठा धीश्वर ग्राम राम नगर में आयुजेते कारक्रम को निप्टा कर बापस धाम जा रहे थे तब ही उनकी नजर पैदल चल रहे सुनील कुमार पर पड़ गई उन्होंने अपनी गाड़ी रोकी सुनील को नजदीक बुलाया और उसे अपने गले लगा लिया सुनील के साथ तस्वीर भी खिचाई उसका हाल चाल भी जाना बागिश्वर धाम पीठा धीश्वर को अपने सामने पाकर सुनील के आँखों में आसू आ गए सुनील भाबोखों कर रोने लगा सुनील के साथ बागिश्वर धाम सरकार की कुछ तस्वीरें कीची गई जो उसके लिए हमेशा यादगार रहेंगी सुनील ने बताया कि वह पहले हरिद्वार से बागिश्वर धाम की पदयात्रा कर चुके हैं गंगा जल लेकर बे यहां आये थे इस बार भी बागिश्वर धाम सरकार के दर्शन के लिए बे दूसरी यात्रा पर आये थे अचानक उन्हें उनके गुरू सामने ही मिल गए मैं उसके चेहरे इतना मुस्कान लगता है कि मैं बदका नहीं सकता है तेम साक्षात वीर हन्मान है और उनके उपर सदा गुरू दे भगवान के उपर भगवान वीर हन्मान और बागेश्वर संभू का क्रीपा बने रहे कैसा लगा है उनने तुम्हें गली लगाया है मिले हैं बातचीत हुई है मैं तो बोल ही नहीं सकता मैं तो एक दम छोटा सा पकड़ा उनका बहुत बड़ा बड़ा गुरू भगवान का चला है और मैं इतना विस्वास रखता हूं परम पुज्य गुरू दे भगवान के च हुआ है झाल झाल